Hello everyone, swami vivekanand institute में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं that is previous year questions. आप सभी को पता है कि एग्जामिनेशन की डेट आ गई है, बेसिकली जून के अंदर या जुलाई में जाकर ये अटैम्प्ट क्लियर हो जाएंगे। तो इसकी अच्छी प्रिपरेशन के लिए हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ज़रूर कंसीडर करना चाहिए, because उनसे एक तो आपको क्वेश्चन के डिज़ाइन और उनके पैटर्न का पता चलता है कि किस अकॉर्डिंगली एल आई एस के अंदर क्वेश्चन डिज़ाइन किए जाते हैं या पूछे जाते हैं। अगर हम बात करें सिलेबस की, तो सिलेबस में आपको टॉपिक्स पता रहते हैं, एडवांटेजेस एंड उसके जो भी अंदर क्राइटेरिया आ रहा है, एरियाज आ रहे हैं और भी चीज़ें जो उसमें इन्वॉल्व की जा रही है वो आपको सब पता चल जाता है। पर जब उनसे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, किस तरीके से वो पूछे जा रहे हैं, ये देखना, कैसे वो डिज़ाइन किए जा रहे हैं और किस टॉपिक पे किस तरीके का क्वेश्चन बन सकता है, उनके डिज़ाइन को समझना, क्राइटेरिया को समझने के लिए आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को एक्सेस करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो 2023 में मार्च अटेम्प्ट हुआ था, जो कि बेसिकली DECEMBER 2022 का अटेम्प्ट था, उसी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेकर आ रहे हैं। पार्ट वन में इसके हमने काफ़ी क्वेश्चन डिस्कस करे थे, अब उसी को आगे बढ़ाते हुए आज पार्ट टू के अंदर हम इनके बेसिकली जो दोबारा और क्वेश्चंस हैं वो डिस्कस कर रहे हैं आगे वाले इनके। UGC NTA NET library and information science, ठीक है। अगर हम इसके अंदर बात करें रिलेटेड टू क्वेश्चंस की, सो फर्स्ट क्वेश्चन आ रहा है आपका, the first commercial full text legal information services is known as. Question क्या पूछा जा रहा है, सबसे पहले मैं यही आपको बताती हूँ कि हमेशा क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करना है कि वो आपसे क्या पूछना चाह रहे हैं। तो ध्यान से क्वेश्चन जब हम पढ़ेंगे, the first commercial full text legal information services, legal information services जो कि पहला कमर्शियल फुल टेक्स्ट डाटाबेस था वो कौन सा है इनमें से? मानुपात्र, मानुस्मृति, लेक्सिस नेक्सिस और नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी। तो इसमें से अगर हम बात करें तो लेक्सिस नेक्सिस जो है वो आपका इसके अंदर सबसे पहला डॉक्यूमेंटेशन का जो ये लीगल सर्विसेज के अंदर था, लीगल information सर्विसेज के अंदर था, वो आपका लेक्सिस नेक्सिस है। मानुपात्र, मानुस्मृति यहाँ पर नहीं होंगे and national legal services authority भी नहीं होगा। So the correct answer is LexisNexis.
ये क्वेश्चन पूछा गया है इसके अंदर और इस तरीके से और डाटाबेसेस के ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, आगे हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The abstracts in Indian science abstract. Indian science abstract जो कि एक पब्लिकेशन है, उसके एब्स्ट्रैक्ट्स को किस तरीके से अरेंज किया जाता है या कौन सी क्लासिफिकेशन स्कीम को यूज़ करके अरेंज किया जाता है। तो बात करें एब्स्ट्रैक्ट्स की, इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट के अंदर जो शेड्यूल होता है वो बहुत ही ज़्यादा डेप्थ में जाता है। तो इसके लिए जो सबसे ज़्यादा वास्ट शेड्यूल है या जहाँ पर बहुत ही ज़्यादा डेप्थ शेड्यूल दे रखा है रिलेटेड टू साइंस फील्ड, हम उस क्लासिफिकेशन का यूज़ करेंगे इसके अंदर। तो बढ़ते हैं अब अपने ऑप्शंस की तरफ, क्या-क्या ऑप्शंस हमें इसमें दे रखे हैं। First option is DDC, Dewey Decimal classification. ये एक स्कीम इसके अंदर ऑप्शन वन में दे रखी है। दूसरा दे रखा है आपको सीसी, कॉलन क्लासिफिकेशन। तीसरी स्कीम दे रखी है एलसी यानी कि लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्लासिफिकेशन। और अगर हम लास्ट वाले की बात करें वो आपको दे रखा है यूडीसी यानी कि यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन। अब इनमें से हमें पूछा गया है, अगर हम दोबारा अपने क्वेश्चन की तरफ ध्यान दें कि इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट के एब्स्ट्रैक्ट्स को हम किस तरीके से अरेंज करेंगे, तो इसके अंदर जो आपके सब्जेक्ट फील्ड्स आते हैं वो काफ़ी सारे सब्जेक्ट फील्ड आते हैं, बिकॉज यहाँ पे बात हो रही है साइंस एब्स्ट्रैक्ट्स की। Related to Indian science abstract के अंदर क्या-क्या इंफॉर्मेशंस आएंगी, that is related to NISCAIR publication. NISCAIR के पब्लिकेशन जो इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट है वो किस अकॉर्डिंगली क्लासिफाइड किया जाता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, इसको क्लासिफाइड करने के लिए हमें वास्ट शेड्यूल यानी कि डेप्थ में जिसका शेड्यूल दे रखा हो, क्योंकि बहुत सारे साइंस के सब्जेक्ट इसमें इन्वॉल्व होते हैं, तो वो हमें इसमें ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर सीसी बिल्कुल नहीं होगा। इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट है तो ज़्यादातर या तो डीडीसी या यूडीसी यूज़ होगी। एलसी यहाँ यूज़ नहीं की जाती क्योंकि ये जो है वो बायस्ड है related to library of Congress, उसके डॉक्यूमेंटेशन से। यहाँ पर हम इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट की बात कर रहे हैं तो एलसी इन्वॉल्व नहीं होगी, और सीसी इसलिए इन्वॉल्व नहीं होगी क्योंकि उसका बहुत ही शॉर्ट शेड्यूल है। बात करते हैं, अब हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं, डीडीसी या यूडीसी। सब लोग जानते हैं कि डीडीसी बहुत ज़्यादा लाइब्रेरीज में यूज़ की जाती है क्लासिफिकेशन के लिए, सिमिलर यूडीसी भी।
डीडीसी को ही देखकर यूडीसी का, यूडीसी को डिज़ाइन किया गया था, उसका शेड्यूल बनाया गया था। बट जहाँ पे बात हो रही है एब्स्ट्रैक्ट्स को शेड्यूल करने की या क्लासिफाई करने की, तो यहाँ पे डीडीसी यूज़ ना करके यूडीसी यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसके अंदर आपको वास्ट शेड्यूल दे रखा है, ज़्यादा बड़ा शेड्यूल दे रखा है, जो ईच एंड एवरी एस्पेक्ट को इन्वॉल्व कर रहा है या उसको प्रोवाइड कर रहा है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा that is option D UDC, that is your correct answer. Okay, that correct answer is related to कि आपको किस अकॉर्डिंगली या कौन सी क्लासिफिकेशन इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को लगाने के लिए यूज़ की जाती है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। That is the first abstracting periodical was published in the field of. सबसे पहला कौन सा एब्स्ट्रैक्टिंग पीरियोडिकल है इन फील्ड में से जो सबसे पहले पब्लिश हुई थी? पहली एब्स्ट्रैक्टिंग पीरियोडिकल कौन से फील्ड में आई थी? ऑप्शन की तरफ देखते हैं, pharmaceutical, chemistry, mathematical science, astrophysics and atmospheric services, legal sciences. तो यहाँ पर legal sciences, astrophysics, mathematical science ना होकर आंसर इज फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, क्योंकि सबसे पहले एब्स्ट्रैक्टिंग पीरियोडिकल इस फील्ड के अंदर बनना शुरू हुई थी और पब्लिश हुई थी। So your correct answer is pharmaceutical chemistry, that the correct answer. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की, motion box is a. Question की बात करें तो ये हमसे पूछ रहे हैं कि मोशन बॉक्स क्या है। तो आपने ज़्यादातर जब मूवीज़ वगैरह स्टार्ट होती हुई देखी होंगी तो काफ़ी जगह पे जो मूवी के स्पॉन्सर्स होते हैं, जो भी उसको क्रिएशन करने वाले ज़्यादातर कंपनीज होती है, उसके अंदर आपने ये नाम सुना होगा, मोशन पिक्चर्स या मोशन वीडियोस, जो भी कुछ रिलेटेड मोशन कंपनीज, स्टूडियोज़, ये मोशन कहीं ना कहीं आपको जो क्लिक कर रहा है वो that is related to the video community. ठीक है, अब हम अपने ऑप्शन की तरफ चलते हैं। ठीक है, ज़्यादातर पिक्चर्स मूवीज़ के टाइम पे आपने ये वर्ड देखने को मिला होगा जब स्टार्टिंग होती है पिक्चर्स की, अगर आपने गौर किया हो। नेक्स्ट अभी इसके बारे में ऑप्शंस देखते हैं कि हमें ऑप्शंस में क्या-क्या दे रखा है। ऑप्शन की बात करें तो पहला आ रहा है आपका नॉलेज शेयरिंग कम्युनिटी, दूसरा आ रहा है वीडियो शेयरिंग कम्युनिटी, तीसरा audio sharing community and the fourth one is document sharing community. जैसा ही स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि मोशन वर्ड जो डिनोट करता है वो ज़्यादातर वीडियो कम्युनिटी को डिनोट करता है और देखने में भी पिक्चर्स एंड वीडियो के साथ अटैच होकर हमें देखने को मिलता है।
काइंड ऑफ अ कि ये एक तरह का उसी का सिमिलर वर्ड्स को रिप्रेजेंट करता है जो भी वीडियो कम्युनिटी से रिलेटेड है। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट तो नहीं होगा, ना ऑडियो होगा, ना नॉलेज होगा। करेक्ट आंसर होगा आपका वीडियो शेयरिंग कम्युनिटी, जो हमने डिस्कस अभी किया था just. So your correct answer is video sharing community, because motion box, motion जो हमने फील्ड, आ, नाम सुना भी है किसी बच्चे ने या फिर जानते भी होंगे, तो मोशन काइंड ऑफ रिप्रेजेंट करता है वीडियो, पिक्चर्स या मूवीज रिलेटेड इंफॉर्मेशन को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, यहाँ पे इसका क्वेश्चन बेसिकली मैं लिख देती हूँ। So the question is bibliophile, जो ये बिब्लियोफाइल टर्म है that refers to, ठीक है, एक्चुअली इसका ये मिसप्रिंट हो गया था इस वजह से यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो ये क्वेश्चन था बेसिकली बिब्लियोफिल जो रेफर्स है या फिर जो टर्म है वो किस पर्सन को या किस कैटेगरी को रिप्रेजेंट करती है। So the options are cataloguer को रिप्रेजेंट करती है, क्लासिफिकेशनिस्ट को करती है, इंफॉर्मेशन स्पेशलिस्ट को करती है या लवर ऑफ बुक्स को करती है। सो बेसिकली जो ये टर्म है बिब्लियोफिल या बिब्लियोफिलिक, ये जो रिप्रेजेंट करती है ये बुक लवर को रिप्रेजेंट करती है कि जो भी बुक लवर है that is उसको ये टर्म से, आ, जाना जाएगा या पहचाना जाता है। तो यहाँ पे जो आपका आंसर होगा that is lover of books, which is your correct answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट जो हमारे सीरीज क्वेश्चन की आ रही है that is G I S stands for. तो ये क्वेश्चन जो आपका पूछा गया है जून अटेम्प्ट के अंदर, सॉरी DECEMBER 2002 अटेम्प्ट के अंदर जो मार्च में हुआ था, that is the first question जो इसके अंदर आ रहा है एक्रोनियम रिलेटेड। हमने काफ़ी सारी प्रीवियस वीडियो आपने देखी होगी एक्रोनियम पे बनाई थी। तो यहाँ पे जो एक्रोनियम हमें पूछी जा रही है वो है जी I S and उसकी फुल फॉर्म दे रखी है आपको चारों ऑप्शन में, जो कि काफ़ी देखने में आपको सिमिलर लग रही होगी। तो कभी कभार कंफ्यूजन के चक्कर में हमें each and every similar thing में जो सही होता है वो अच्छे से पहचानने में थोड़ी मुश्किल हो जाती है। तो आपको ध्यान से ईच एंड एवरी ऑप्शन को पढ़ना है जो सुटेबल एक्रोनियम है या फुल फॉर्म है जी I S की। तो अगर हम बात करें जी I S, पहला ऑप्शन आ रहा है आपका geological informative survey, second option is geographic information system, next geographic information services and then geographic information software. First चीज़ अगर हम खाली जी को लेके चल रहे हैं फुल फॉर्म के अंदर तो G is related to your geographic.
बाकी तीन ऑप्शन में हमें जियोग्राफिक दे रखा है, फर्स्ट में नहीं दे रखा, फर्स्ट में जियोलॉजिकल दे रखा है, वो इसका ऑप्शन नहीं होगा। जी से हमें इतना समझ में आ गया। अगर हम बात करें आई की, जी के बाद, तो I represent information, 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 तो यहाँ पे भी इसका information ही है करेक्ट भी, पर हमें information तीनों में ही दे रखा है, तो यहाँ पे हम फाइंड आउट नहीं कर पाए कि अभी तक हमारा इसमें से इन तीनों में से करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा। सो our last chance जो इसके अंदर बचता है वो है एस। एस का हमें दे रखा है system services software. Geographic information software नहीं होगा इसके अंदर, सर्विसेज नहीं होगी। Correct word is system, that is related to system. तो ये पूरी जो टर्म बनी geographical information system, geographic information system, यानी कि आपका ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से आपको अपने जो भी एक्रोनियम रिलेटेड क्वेश्चंस है उनको सॉल्व करना है अच्छे से, ताकि आप कोई भी सिमिलर एक्रोनियम को जो कि गलत आंसर हो सकता है उसको करेक्ट ना कराएँ। तो ध्यान से आपको ईच एंड एवरी एस्पेक्ट पढ़ना है, because यहाँ पे भी अगर हम देखें तो दोनों चीज़ आपको सेम दे रखी थी, बस लास्ट वाले डिफ्रेंशिएट थे। तो अगर कभी कभार हम स्टार्टिंग देखकर इसको या इसको टिक लगाए आते आप लोग तो वो गलत हो जाता। तो ये ज़रा आपको ध्यान में लेकर चलना है। आगे अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर सेवन की, which of the following is not a form of index generally, इनमें से कौन सा इंडेक्स है ये नहीं पूछा जा रहा है। वहाँ पर अगर हम अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चंस करे, लाइक ये सेवन क्वेश्चन है, सिक्स तक सारा पॉजिटिव आ रहा था, किसी में भी बहुत कम में I think शायद किसी में भी नॉट नहीं आया है या आया भी होगा। तो इसलिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। पॉजिटिव क्वेश्चन है या नेगेटिव ये देखना बहुत ज़रूरी है। नॉट यहाँ पर है तो सबसे ज़्यादा मेन आपको इसी पे फोकस करना है कि वो कह रहे हैं इनमें से जो कि उन्होंने नीचे दे रखे हैं ऑप्शन, कौन सा फॉर्म इंडेक्स की नहीं है। मतलब तीन तो इंडेक्स की फॉर्म दे रखी है और एक ऐसी दे रखी है जो कि इंडेक्स की फॉर्म में हम शामिल नहीं करते, तो कौन सा नहीं है उसको हम फिगर आउट करते हैं। पहला है आपका बुक इंडेक्स, दूसरा है पीरियोडिकल इंडेक्स। बुक इंडेक्स सबने सुना होगा, yes. Periodical index yes, newspaper index yes, last is music index. Music index term हम इंडेक्सिंग टर्म में शामिल नहीं करते, तो that is your correct answer. Music index हम इंडेक्स में जनरली शामिल नहीं करते हैं, तो वो इसके फॉर्मेट के अंदर नहीं आएगा और वही आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट आपसे पूछा जा रहा है, which one of the following is not a vocabulary control. यहाँ पे भी नॉट के बारे में पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा वोकेबलरी कंट्रोल नहीं है। ठीक है, काफ़ी इसमें से तीन होंगे पर कौन सा नहीं है ये आपसे पूछा जा रहा है, तो इसके ऊपर ज़रूर ध्यान देना है। पॉजिटिव समझ के क्या होता है कि हम जल्दी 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 में पॉजिटिव समझ के क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं कि कौन सा वोकेबलरी कंट्रोल है, तो उनमें से कोई आप तो एक दिख ही जाएगा वोकेबलरी कंट्रोल, आप उसको टिक लगाए आएंगे जो कि गलत हो जाएगा, because वो पूछ रहे हैं कि कौन सा वोकेबलरी कंट्रोल का टूल नहीं है। तो नहीं कि अगर हम साथ में बात लेकर चले तो तीन तो होंगे, कौन सा नहीं है उसको हम फिगर आउट करना है। थ्रिजोरस सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, कंट्रोल वोकेबलरी के लिए यूज़ किया जाता है, तो ये तो पक्का है, ये आपका आंसर नहीं होगा क्योंकि ये एक वोकेबलरी कंट्रोल टूल है, तो ये आंसर आपका नहीं है। क्लजोरस भी नहीं है, सब्जेक्ट हेडिंग्स भी नहीं है क्योंकि सब्जेक्ट हेडिंग भी एक तरह का वोकेबलरी कंट्रोल टूल है। बचा सी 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 जो कि है क्लासिफाइड कैटलॉग कोड, ये आपका कैटलॉगिंग कोड है, इसके अंदर कोई भी वोकेबलरी कंट्रोल टूल नहीं शामिल है, तो इसलिए कैटलॉग क्लासिफाइड कैटलॉग कोड जो है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा क्योंकि वो एक वोकेबलरी टूल नहीं है। ये आपका वोकेबलरी टूल नहीं है, वोकेबलरी कंट्रोल नहीं है, तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, who develop the idea of facet analysis. Facet analysis का जो आइडिया है वो कहाँ से डेवलप्ड हुआ या कहाँ से एक्सेस किया गया। फिर ऑथर के नेम दे रखे हैं, तो मैं आपको बता दूं फैसेट एनालिसिस सबसे ज़्यादा सीसी से एसोसिएटेड है, कॉलन क्लासिफिकेशन से। और अगर आप लोगों को पता होगा कि कॉलन क्लासिफिकेशन किसने दिया है, that is S R Ranganathan. तो आंसर तो यही हो गया है, बट ऐसा नहीं है कि ये आपने थ्योरी लगा के आंसर बता दिया है, आपको ऑप्शन को एक्सेस ज़रूर करना है। तो हम अपने ऑप्शन को देखते हैं। पहला ऑप्शन दे रखा है जेडी ब्राउन, दूसरा दे रखा है मेलविल डिवे, थर्ड ऑप्शन आपको दे रखा है हेनरी ला फाउंटेन, हेनरी ला फाउंटेन और एस आर रंगनाथन दे रखा है। ठीक है, अब दोबारा अपने क्वेश्चन की तरफ अगर हम बात करें, हमने बेसिकली उसको सॉल्व तो कर ही लिया था। फैसेट एनालाइजर्स में एक और तरीका है, जेडी ब्राउन भी रिलेटेड टू लाइब्रेरी डॉक्यूमेंटेशन पर हैं but not related to facet analysis, तो वो नहीं आएंगे। मेविल डिवे डीडीसी लेकर आए थे, बट डीडीसी के अंदर फैसेट एनालिसिस यूज़ नहीं हुआ है, तो वो भी हमारा ऑप्शन नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, Henri La Fontaine related to UDC, UDC में भी फैसेटेड एनालिसिस प्रॉपर नहीं है, पूरे नहीं है या एक्सेस नहीं किया गया है, तो वो भी नहीं आएगा हमारा। एस आर रंगनाथन जो कि कॉलन क्लासिफिकेशन लेकर आए थे फैसेट एनालिसिस के ऊपर, तो यही हमारे क्या है correct option, option D it's your correct answer, S R Ranganathan. तो इस तरीके से कभी बिल्कुल एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड करके क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, कुछ भी मिडल के टॉपिक्स को उठा के फेज रिलेशन पूछ लिया, फुली एनुमरेटिव पूछ लिया, कौन सी एनालिटिको सिंथेटिक्स क्लासिफिकेशन स्कीम है, इस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो हमेशा ध्यान रखिएगा क्वेश्चन को घुमा कर दिया जाएगा बट पूछा आपसे वही चीज़ जा रही है, तो उनके बारे में आपको अच्छी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है कि कौन सी क्लासिफिकेशन स्कीम में कौन सा रिलेशन या कौन सा फैसेट एनालिसिस या किस टाइप का एनालिसिस यूज़ किया गया है। जैसे आपको उसका अंदाज़ा होगा तो फिर क्वेश्चन किस तरीके से भी डिज़ाइन किया गया हो आप उसको ईजिली एक्सेस कर लेंगे। Last question is CPM was developed by. तो बेसिकली सबसे पहले तो हम सीपीएम के बारे में पूछ देखें। CPM is your critical path method. PERT CPM आपने पढ़ा होगा यूनिट सिक्स मैनेजमेंट के अंदर। क्रिटिकल पाथ मेथड जो कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का पार्ट है, मैनेजमेंट का पार्ट है। अब मैनेजमेंट रिलेटेड वो हमसे क्या पूछना चाह रहे हैं हमें ये भी ध्यान में देखना पड़ेगा। वो हमसे पूछ रहे हैं सीपीएम किसने डेवलप किया, नीचे दी गई जो भी और कॉरपोरेशंस है या कुछ भी पीपल हैं, कंपनी है, उनमें से सीपीएम लाने वाला कौन है। First option is Noose and Welrich, second is United State Navy and Lockheed Aircraft Corporation, C is DuPont company and D is Dale McConkey. ठीक है, तो सब डिफरेंट डिफरेंट मैनेजमेंट एक्सपर्ट लेकर आए थे। न्यूज़ भी मैनेजमेंट की जो डिफरेंट एसोसिएट टर्म्स है वो लेके आए थे, बट सीपीएम नहीं लेकर आए थे। पर्ट रिलेटेड नेवी प्रोजेक्ट्स थे या फिर और भी डिफरेंट नेवी प्रोजेक्ट्स थे, बट यूएस नेवी का प्रोजेक्ट सीपीएम नहीं था। DuPont company is the company जिन्होंने सीपीएम को लेकर आए या सीपीएम को प्रोवाइड किया, डेवलप किया।
डेल मैकनॉनी भी इसके आंसर नहीं होंगे। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट ऑप्शन आएगा, ड्यू पॉइंट कंपनी ही सीपीएम को लाने वाली थी। अगर हम बात करें पर्ट की तो वहाँ पे नेवी प्रोजेक्ट आ सकता है, बट यहाँ पे हमें पर्ट नहीं पूछा गया, यहाँ पे हमें सीपीएम पूछा गया ओनली। तो ध्यान रखिएगा, अगर हमसे सीपीएम पूछा जा रहा है तो सीपीएम ड्यू पॉइंट कंपनी लेकर आई थी। तो ये कुछ आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सेशंस थे, क्वेश्चन पेपर था जो कि प्रीवियसली DECEMBER 2022 का अटैम्प्ट, यानी कि जो मार्च में अटैम्प्ट लिया गया था वहाँ पे लिया गया था और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस हमने आज डिस्कस करे। इसी तरीके से इन्हीं टॉपिक्स के बीच में और टाइप का क्वेश्चन डिज़ाइन करके आपसे पूछा जा सकता है आपके जो आने वाला एग्ज़ाम अटैम्प्ट है उसके अंदर। तो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पेपर से क्या मिलता है आपको, एक तरह से जानकारी मिल जाती है कि टॉपिक पे क्वेश्चन कैसे बनेगा और आपको उसको कैसे सॉल्व करना है। तो इसी को देख के आप अपनी अच्छी से प्रैक्टिस कीजिए। जो भी आपको डाउट आ रहा है आप वो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसी के और भी एक प्रीवियस वीडियो इससे पहले इन्हीं क्वेश्चन को डिस्कस करके मैंने बना रखी है, आप उसको भी एक्सेस कर सकते हैं। उसमें भी आपको DECEMBER 2022 का क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चन मिल जाएंगे, सॉल्व क्वेश्चंस, ठीक है। एंड यहाँ पे भी हमने उसको सॉल्व किया। इसी तरह से पार्ट थ्री के अंदर भी हम इसके रिमेनिंग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए आप वीडियो को अच्छे से एक्सेस कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.